नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी की बड़ी बैठक, 100 दिन कोविड ड्यूटी वालों को सरकारी नौकरी में प्राथमिकता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस महामारी की दिनों दिन बढ़ती चुनौती से निपटने के लिए चिकित्सा कर्मियों की उपलब्धता बढ़ाने तथा उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णयों की मंजूरी दी। मोदी ने सोमवार को एक बैठक में कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए पर्याप्त मानव संसाधनों की बढ़ती आवश्यकता की समीक्षा की। बैठक में कई ऐसे निर्णयों को मंजूरी दी गई जिससे कोविड ड्यूटी में चिकित्सा कर्मियों की उपलब्धता काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। बता दें, बड़े निर्णय के तहत नीट पीजी परीक्षा को कम से कम चार माह टालने का निर्णय लिया गया और यह परीक्षा 31 अगस्त 2021 से पहले आयोजित नहीं की जाएगी। झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन, सीएम हेमंत करेंगे बड़ा ऐलान। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण से बेकाबू हो रहे हालात के चलते संभव है कि अब की बार झारखंड में कुछ दिनों के लिए संपूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की जाए। मुख्यमंत्री hemant Soren इस बारे में मंत्रियों से विमर्श कर बुधवार को उच्च अधिकारियों के साथ बैठक के बाद अहम फैसला करेंगे। बता दें, इससे पहले झारखंड में कई सारी कड़ाई और पाबंदियों के साथ पहले 22 से 29 अप्रैल, फिर 29 अप्रैल से 6 मई की सुबह 6 बजे तक झारखंड में लॉकडाउन लागू किया गया है। मिनी लॉकडाउन से किसानों को नुकसान, सरकार मुआवजा दे। मिनी लॉकडाउन के कारण सब्जी उगाने वाले किसानों को हो रहे नुकसान पर मेयर आशा लाकड़ा ने कृषि मंत्री को पत्र लिखा है। मेयर ने कहा है कि मिनी लॉकडाउन से किसान सबसे अधिक प्रभावित हो रहे हैं, उनकी सब्जियां बर्बाद हो रही है। मंडी में भी इन सब्जियों के खरीदार नहीं मिल रहे हैं, सब्जियां खेतों में ही सड़ रही है। कुछ किसान सब्जियों की बिक्री के लिए मंडी तक पहुंच रहे हैं, परंतु खरीदार के अभाव में न तो उनकी सब्जियां बिक रही है और न ही उनका लागत मूल्य निकल पा रहा है। दो दिनों में सदर अस्पताल में ऑक्सीजन युक्त 300 बेड तैयार करे हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने रांची के सदर अस्पताल में ऑक्सीजन युक्त 300 बेड की सुविधा उपलब्ध नहीं होने पर कड़ी नाराजगी जताई है और ठेकेदार को दो दिनों के अंदर शेष कार्य पूरा कर अदालत को अवगत कराने का निर्देश दिया है। मीडिया कर्मी को कोरोना वॉरियर्स का दर्जा, रामेश्वर उरांव। राज्य के मीडिया कर्मियों को कोरोना वायरस का दर्जा दिए जाने की मांग कांग्रेस ने राज्य सरकार से की है। साथ ही स्वास्थ्य कर्मियों की तरह पत्रकारों का भी 50 लाख रुपए का सामूहिक बीमा होना चाहिए। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सरकार के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने इसको लेकर मुख्यमंत्री hemant Soren और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को सोमवार को पत्र लिखा है। डॉक्टर उरांव ने कहा है कि वैश्विक महामारी कोरोना के संक्रमण काल में मीडिया कर्मी लगातार अपनी जान जोखिम में डालकर सरकार की गाइडलाइन को जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, लोगों की परेशानियों को प्रशासन के समक्ष पहुंचा रहे हैं।
पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने राष्ट्रपति से लगाई गुहार। लंबे समय से पंचायत सचिव नियुक्ति परीक्षा का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों ने राष्ट्रपति से इसके लिए गुहार लगाई है। बता दें, राष्ट्रपति को पत्र भेजकर इन अभ्यर्थियों ने कहा है कि या तो पंचायत सचिव नियुक्ति परीक्षा का परिणाम जारी करने की पहल की जाए या फिर मृत्युदंड का आदेश दिया जाए। बता दें, अभ्यर्थियों ने राष्ट्रपति को लिखे पत्र में कहा है कि पाँच हजार पंचायत सचिव अभ्यर्थी कानून, कोर्ट और सरकारों के बीच पीस रहे हैं। पाबंदी को नहीं मानने वालों से वसूला जुर्माना। कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रसार पर लगाम लगाने के लिए राज्य में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लगाया गया है। दिन के तीन बजे के बाद बगैर वजह घरों से निकलने पर पाबंदी है। सरकार के इस तमाम प्रयास के बाद भी कुछ लापरवाह लोग पाबंदियों को नहीं मान रहे हैं और बहाना बनाकर पुलिस वालों का चकमा देने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे ही नज़ारा सोमवार की रात जेल चौक पर देखने को मिला। सिग्नल पर आम दिनों की तरह वाहनों की भीड़ लगी थी। सामाजिक और धार्मिक कार्यक्रमों के आयोजन पर कुछ दिनों के लिए स्थगित करने की सलाह रामेश्वर उरांव। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कोरोना संक्रमण के चेन तोड़ने को लेकर सामाजिक तथा धार्मिक कार्यक्रमों के आयोजन को कुछ दिनों के लिए स्थगित करने की सलाह दी है। बता दें, रामेश्वर उरांव सोमवार को रांची स्थित पार्टी कार्यालय में प्रदेश स्तरीय राहत एवं निगरानी समिति कंट्रोल रूम में संगठन के पदाधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। इस मौके पर प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोर नाथ शाहदेव, डॉक्टर पी नैयर, अमरेंद्र सिंह मौजूद थे। मंजूनाथ भजंत्री फिर से बने देवघर उपायुक्त। मंजूनाथ भजंत्री देवघर के नए उपायुक्त होंगे। बता दें, मधुपुर विधानसभा उपचुनाव के दरमियान उन्हें चुनाव आयोग के निर्देश पर हटाया गया था। उनके स्थान पर नैसी सहाय को उपायुक्त बनाया गया था। बता दें, सोमवार को कार्मिक विभाग ने मंजूनाथ भजंत्री को फिर से देवघर उपायुक्त के पद पर पदस्थापना की अधिसूचना जारी की। नैसी सहाय को स्थानांतरित करते हुए उनके पुराने पद निदेशक पशुपालन पर पदस्थापित किया गया है। झारखंड में अड़सठ सौ निन्यानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में एक सौ उनतीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या तीन हज़ार तिहत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या उनसठ हज़ार छः सौ पचहत्तर है। भारत में तीन लाख पचपन हज़ार छः सौ अस्सी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख बाईस हज़ार तीन सौ तिरासी है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौंतीस लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ सतासी है। भारत में तीन लाख अठारह हज़ार सात सौ इकसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी छप्पन सौ चौदह मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में अड़सठ सौ निन्यानवे नए केस मिले हैं, जो रांची से नौ सौ सतहत्तर, पूर्वी सिंहभूम सात सौ इकतीस, हजारीबाग नौ सौ चौवालीस, बोकारो तीन सौ संतानवे, धनबाद एक सौ तीस, रामगढ़ चार सौ दस, कोडरमा दो सौ अस्सी, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ बाईस, देवघर एक सौ पचासी, पलामू एक सौ अठहत्तर, गुमला तीन सौ तिरसठ, गिरिडीह दो सौ इकहत्तर, सरायकेला एक सौ चालीस, खूंटी दो सौ छः, लातेहार दो सौ पैंतालीस, गढ़वा इकसठ, गोड्डा दो सौ संतावन, लोहरदगा एक सौ पाँच, सिमडेगा एक सौ अट्ठाईस, चतरा दो सौ बयालीस, जामताड़ा एक सौ छियालीस, दुमका एक सौ बाईस, साहेबगंज उनचास, पाकुड़ एक सौ दस मरीज मिले हैं।
झारखंड सीएम आज करेंगे समीक्षा बैठक। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी विभागों की समीक्षा करेंगे। बता दें, इस क्रम में राज्य सरकार द्वारा संचालित सभी महत्वपूर्ण लोक कल्याणकारी योजनाओं की समीक्षा की जाएगी। इस संबंध में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह द्वारा पत्र जारी किया गया है। इसमें विभिन्न विभागों के सचिवों से आग्रह किया गया है कि वे विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए एक कार्य योजना के साथ उपस्थित हो, ताकि कोरोना महामारी के इस दौर में राज्यवासियों को राहत पहुंचाई जा सके। सरकारी कर्मी ड्यूटी पर नहीं आ रहे तो घर जाकर लिया जा रहा है सैंपल। कोविड पॉजिटिव होने का हवाला देकर कार्यस्थल पर अपना योगदान नहीं दे रहे पदाधिकारी, चिकित्सक या स्वास्थ्यकर्मी की कोविड जांच की जा रही है। बता दें, एसडीएम सदर उत्कर्ष गुप्ता और परीक्षीयमान आईएएस अफसर दिलीप प्रताप शेखावत के नेतृत्व में जिला पशुपालन पदाधिकारी विद्यासागर, डॉक्टर पल्लवी शर्मा एवं अन्य के घर जाकर सैंपल कलेक्ट किया गया है। झारखंड में भ्रष्टाचार के मामलों की जांच के लिए समय मांग रहे अधिकारी। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण ने पूरी व्यवस्था को अस्त व्यस्त कर दिया है। बता दें, विकास कार्य से लेकर जांच व सुनवाई तक भी इस संक्रमण के चलते प्रभावित है। लोकायुक्त कार्यालय भी इस संक्रमण के चलते पूरी तरह प्रभावित है। यहाँ सुनवाई तो बंद है ही, किसी फाइल पर कोई विचार नहीं हो रहा है और न ही कोई जांच ही हो रही है। बता दें, अब भ्रष्टाचार के मामलों की जांच करने वाले अधिकारी जांच के लिए भी समय मांग रहे हैं। झारखंड में संक्रमित पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की संख्या 845। कोरोना वायरस का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। अब इस वायरस ने फ्रंट लाइन में काम कर रही पुलिस को ही अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया है। बता दें, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि दो दिन पहले जहां कोरोना वायरस से संक्रमित पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की संख्या छह सौ बासठ थी, अब यह संख्या 845 हो गई है। झारखंड में टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के लिए सभी उपायुक्तों, सिविल सर्जनों को निर्देश। झारखंड सरकार ने सभी जिलों के उपायुक्तों को कोरोना टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने का आदेश दिया है। इस आलोक में राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के निदेशक रविशंकर शुक्ला ने सभी उपायुक्तों व सिविल सर्जनों को पत्र भेजकर धर्मगुरुओं का टीकाकरण करने तथा उनके माध्यम से इसके लिए लोगों को प्रोत्साहित करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने वैसे सभी सांसदों, विधायकों तथा शहरी निकायों व पंचायतों को जनप्रतिनिधियों का भी टीकाकरण करने को कहा है, जो अभी तक पहली या दोनों डोज का टीका नहीं ले पाए हैं। धन्यवाद।